मीडिया की अभी तक इतनी हैसियत नहीं हुई कि वो जनता को ये बताए कि उसको क्या सोचना है, लेकिन मीडिया की इतनी तो हैसियत है कि आपको ये जरूर बता दे कि आपको किसके बारे में सोचना है। अभी जितनी भी जिसको आप गोदी मीडिया कहते हैं, जिसको धोदिया मीडिया कहते हैं, वो सबका काम एक ही है, है ना। जिस तरीके से वो रिपोर्टिंग करते हैं या किसी के लिए या किसी के खिलाफ माहौल बना रहे होते हैं। मेरा सिर्फ यही मकसद है कि आज आपको कुछ वीडियोस दिखाऊं, कुछ स्क्रीनशॉट दिखाऊं और कुछ आपकी छुपी हुई बातों को उजागर करूं। आप वन साइडेड कहें या ना कहें, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरा जो काम है, जो मेरे एथिक्स है, मेरे प्रिंसिपल है, उस पर काम कर रहा हूं। अभी फिलहाल मैं अमित शाह का बयान आपको बताऊंगा। अभी आपको पता है उत्तर प्रदेश के बाद 2022 में उत्तराखंड का चुनाव है, फिर पच-, पंजाब का है, अभी 5-6 बड़े-बड़े राज्यों में चुनाव होने जा रहे हैं, तो अभी कैंपेनिंग चल रही है। उत्तराखंड में अमित शाह अपने एक रैली में बोलते हैं कि उनकी जनरल नॉलेज थोड़ी सी बेकार है। कई बार लोग कहते थे कि साहब आपको पता नहीं आज बुधवार है, हाईवे आज जाम रहेगा क्योंकि वहां नमाज पढ़ी जाएगी। जैसे ये वीडियो बाहर निकल के सोशल मीडिया पे आती है तो कई सारे दिग्गजों ने इसको आड़े हाथ लिया और कहा कि ये बेहद घटिया, ओछा और निंदनीय वक्तव्य है अमित शाह के द्वारा, ये अस्वीकार्य है, इसको स्वीकार नहीं किया जा सकता। ये डिवाइड एंड रूल वाली स्थिति है। तो ये वीडियो आप देखिए, इसके बाद की बात जरूर सुनिएगा।
तो क्यों शुक्रवार को क्या होता है? मैं तो थोड़ा सोचने लगा कि मुझे मेरा जनरल नॉलेज वीक हो गया, शुक्रवार में क्या होता है? तो उसने कहा शुक्रवार को नेशनल हाईवे बंद कर कर वहां नमाज पढ़ने की इजाजत दे देते हैं। शुक्रवार शुक्रवार को छुट्टी देने की भी हिमाकत करने की सोची नहीं इन्होंने। मित्रों, ये तुष्टिकरण और एपिसमेंट करने वाले, ये तुष्टिकरण और एपिसमेंट करने वाले कभी भी देवभूमि का काम नहीं।
अब मुझे आप बताइए कि अमित शाह की इस बात पर आप लोग क्या बोलेंगे। और दूसरी बात मेरी आप ये बताइए, कई सारे लोगों का ये भी कहना है कि, आ, जो पटाखे बैन की मांग करते हैं, पटाखों को कंप्लीटली बैन कर दीजिए, वो हिंदू विरोधी हैं, हिंदू धर्म के विरोध में हैं, त्योहारों के विरोध में हैं, ऐसे लोगों को निष्कासित किया जाना चाहिए। व्हाट्सएप पे आपके तमाम मैसेजेस आते होंगे, आपके पास भी आए होंगे, निश्चित बात है। लेकिन आप मुझे बताइए, क्या आपको पता है कि जेपी नड्डा जो कि बीजेपी के राष्ट्राध्यक्ष हैं, उनकी वाइफ, उन्होंने नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल में पटाखों पर कंप्लीट बैन की याचिका दी थी। अब आप मुझे इस लॉजिक से बताइए कि अगर आप ये कहते हैं कि पटाखों को बैन करने वाले जितने भी लोग हैं वो राष्ट्र विरोधी हैं, हिंदू विरोधी हैं, हिंदू धर्म के विरुद्ध हैं और त्योहारों के खिलाफ हैं, तो आप मुझे बताइए जेपी नड्डा की जो वाइफ ने पिटीशन फाइल की है, आप इस लॉजिक को कैसे काउंटर करेंगे? हमेशा हमने देखा है कि बीजेपी वाले करते क्या हैं कि हम आपके त्योहारों की मान्यताओं को काम मान्य रखते हैं, है ना, हम, और जो आपकी गैर विरोधी जो पार्टीज़ हैं वो क्या करती हैं कि आपके हिंदू त्योहारों को ख़त्म करती हैं, सिर्फ एक समाज विशेष, एक कम्युनिटी के इस त्योहारों को ही ज़्यादा प्रोत्साहित करती हैं, उसके लिए सब कुछ करती हैं और आपके त्यौहार को कुछ नहीं करती हैं, है ना। बीजेपी हमेशा ये कहती है। तो आप मुझे बताओ कि आप अब इसमें क्या कहोगे। फिलहाल मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि मैंने आज तक, यानी कि 6-7 साल मुझे हो चुके हैं, इनफैक्ट ज़्यादा ही हो गया होगा। अभी तक घर पर दिवाली वाले दिन आज तक मैंने पटाखे नहीं छोड़े हैं। मैं खुद एक हिंदू हूँ भाई, नहीं छोड़े हैं। सिर्फ मेरा एक ध्येय होता है, दिए लाइए, कुम्हार से दिए लाइए लेकर के आए, घर पे लगाए। और जब मैं दिए लेकर के आता हूँ तो मैं कभी बार्गेनिंग नहीं करता। और मैं आपसे ये कहूँगा कि आप भी जाके बार्गेनिंग मत कीजिए। अगर आप पाँच दस रुपये भी कम अगर करा लेंगे तो उससे आपको तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, कायदे में नहीं पड़ेगा, लेकिन आप जिस कुम्हार से, जिस व्यक्ति से दिए जो लेके आ रहे हैं, उस पर बड़ा फ़र्क पड़ जाता है, क्योंकि कई सारे लोगों की रोजी रोटी ही वही बन जाती है। और जब यही तो लोग हैं दिया दीवले जो बनाते हैं, ऐसे मौके बहुत कम आते हैं। और साल भर की कमाई तो ये दिवाली वाले दिन ले जाते हैं। और इसमें भी आप कहें कि पाँच दस रुपये कम कर दो तो ये चिंदीगिरी नहीं कर रही है, और ना मैं करता हूँ और ना करने देता हूँ। आस पड़ोस को तो बिल्कुल भी नहीं करने देता हूँ, उनको समझाता हूँ कि नहीं ऐसा मत कीजिए। आपसे भी मैं कहूँगा कि आप जाइए मिट्टी के दिए लीजिए, झालर फालर क्या यार लगाते हो, मत लगाइए। आप सिर्फ ये है कि दिए जरूर लगाइए, जितना जाओ चाहो उतना लगाओ, ये बेहतर होगा। मेरी तरफ से सिर्फ यही सजेशन है। दूसरी बात अमित शाह की तरफ चल लेते हैं, वो बात करेंगे। अभी अमित शाह ने ना यूपी में एक बात कहा था कि अगर 16 साल की बच्ची अगर गहने को लाद करके रात के 12 बजे निकल जाएगी तब भी कुछ नहीं होगा, समस्या नहीं। कहने का मतलब ये था उनका कि लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त हो चुका है। माना कि एनसीआरबी का जो डाटा है वो कम हुआ है, आप बीजेपी यूपी के पक्ष में, उसकी सरकार के पक्ष में डाटा जाता है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी में अगर देखते हैं तो बर्बरता आज भी है। आप यकीन मानिए कि आप रात के 12 बजे छोड़िए, शाम के 5 बजे के बाद अगर गहने लाद करके जाओगे तो आपको कोई लाद करके लेके आ रहा होगा। देखिए ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, है ना, ये आपका खुद बीजेपी की जो राष्ट्र उपाध्यक्ष है ना बेबी रानी, उन्होंने साफ तौर पे बोल दिया। उन्होंने क्या बोला, स्क्रीनशॉट देखिए, अंधेरे होने के बाद कभी थाने मत जाना, ये वो हिदायत दे रही हैं। अमित शाह क्या कहते हैं, रात के 12 बजे गहने पहन के निकल जाओ। वो दूसरी तरफ बेबी कहती है अंधेरा होने के बाद कभी थाने को मत जाना। ये स्क्रीनशॉट आप देखिए, और भारत समाचार का स्क्रीनशॉट देखिए कैसे लूट वगैरह सब कुछ चलता ही रहता है यूपी के अंदर। तो और ये जब मैं वीडियो रिकॉर्ड करने आ रहा था तब अयोध्या में जो महिला बैंक अधिकारी ने सुसाइड किया है, उसमें एक आईपीएस के साथ 3 लोगों का नाम भी लिखा हुआ है। ये सारी बातें हैं जो मैं आपको स्क्रीनशॉट के माध्यम से और लिंक के माध्यम से बताना चाह रहा हूँ। तीसरी बात, अमित शाह ने एक बड़ा अजीब ही बात कही थी। इसके दो पर्सपेक्टिव हैं। एक एक पर्सपेक्टिव मुझे Ravish Kumar ने दिया है, वो आपको मैं अंतिम में बताऊंगा, लेकिन जो एक पर्सपेक्टिव है मेरा वो मैं आपको समझा देता हूं। योगी आदित्यनाथ के रहते अमित शाह ने यूपी में मोदी के नाम पर आखिर वोट क्यों मांगा, इसके तीन वजह मुझे व्यक्तिगत तौर पे लगती है। देखिए, अमित शाह ने साफ तौर पे बोला कि अगर 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आप एज अ पीएम देखना चाहते हैं तो योगी को एज अ सीएम आपको यूपी में बनाना पड़ेगा। ये इतिहास में पहली बार हो रहा है, क्योंकि अब तक तो हम लोग सिर्फ एक चीज को देखते हुए आए थे कि जितने भी सांसद थे वो पीएम मोदी के नाम पर जीत गए, जितने निठल्ले थे वो सब जीत गए मोदी के नाम पर। अब सीएमओ को कहा जा रहा है कि ये भैया ये जो सीएम है ना, इसको जिताना है तब भी भैया मोदी जी आएंगे, फिर ना दिक्कत हो जाएगी। अच्छा, इस बात का मतलब ये है कि देखिए उत्तर प्रदेश एक बहुत बड़ा विधानसभा और लोकसभा क्षेत्र है और बिना इस पे अच्छी खासी बढ़त के आप दिल्ली नहीं जा सकते हैं। लखनऊ से ही रास्ता दिल्ली के लिए जाता है। तो अमित शाह का ये कहना कि मोदी को एज अ पीएम अगर आप देखना है तो सीएम बना दो योगी को, तो इसके पीछे तीन चार वजह मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। क्या अमित शाह को डर है कोरोना को लेकर के? क्योंकि कई सारी फजीहत कोरोना मिसमैनेजमेंट को लेकर के योगी आदित्यनाथ झेल चुके हैं। लेकिन आपको ये भी पता होगा कि नरेंद्र मोदी जी ने क्लीन चिट दे दी थी और कहा था कि हम योगी के जो काम करने के तौर तरीके हैं उनसे बड़े प्रसन्न हैं और कोरोना को जिस तरह से हैंडल किया बड़ा ही अच्छा था। लेकिन अमित शाह को डर किस बात का है यह भी सोचने वाली बात है। तो हो सकता है शायद एक ये वजह भी हो, लेकिन नरेंद्र मोदी जी क्लीन चिट देने के बाद भी अगर संशय है तो हम दूसरी बात पे चलते हैं, वो है कि Priyanka Gandhi की जरूरत से ज्यादा सक्रियता यूपी के अंदर होना। देखो अभी क्या है, Lakhimpur Kheri में जितने किसानों को मारा गया, बीजेपी का गृह राज्य मंत्री के बेटे का नाम उसके अंदर आया। अभी अमित शाह और अभी रैली कर रहे थे तो उस गृह राज्य मंत्री ने इस्तीफा तो नहीं दिया, लेकिन उसके साथ जरूर अपना स्टेज को शेयर किया था। लोगों के अंदर आक्रोश वैसे ही बना हुआ था। और जो Priyanka Gandhi हैं वो रैली दर रैली Lakhimpur Kheri और किसानों की बात करने से चूक नहीं रही हैं, अभी भी सबकी बात कर रही हैं और लोगों को बार बार यही बता रही हैं। आज उनकी प्रतिज्ञा वाली कोई रैली है तो उसमें भी उसका जिक्र करेंगे निश्चित तौर पर। हमेशा इस रैली में कर रहे हैं कि आपको पता है Lakhimpur Kheri में किसने किसको क्या मरवाया, किसानों को मरवाया, किसने मरवाया, और गृह राज्य मंत्री के बेटे ने मरवाया, और गृह राज्य मंत्री के बेटे को तो पहुंचा दिया जेल इन्होंने, लेकिन अब उसको हॉस्पिटल में पहुंचाया है क्योंकि तबीयत उनकी खराब है, लेकिन राज्य मंत्री ने अभी तक इस्तीफा नहीं दिया। देखो आपकी जान की कीमत क्या है। इस तरह की सारी बातें कर रही हैं, लोगों के अंदर बैठा रही हैं। तो अमित शाह को लगता है कहीं ऐसा ना हो कि Lakhimpur Kheri का ही मुद्दा बन जाए, गृह राज्य मंत्री को इस्तीफा नहीं दिलवाने दिया तो कहीं ये मुद्दा ना बन जाए। शायद इसका भी डर है कि नरेंद्र मोदी का नाम लेकर के कहा जा रहा है कि योगी आदित्यनाथ को एज अ सीएम बनाया जाए। तीसरी वजह इसमें आप ये भी देख सकते हैं कि जब जब लगता है कि anti-incumbency बहुत ज़्यादा हो चुकी है और चुनाव जीतना बड़ा मुश्किल है तो ब्रांड मोदी का कार्ड खेला जाए। क्योंकि मुझे याद है कि 2020 में जब Bihar के विधानसभा चुनाव में जब बीजेपी ने अपने खुद के इंटरनल पोल कराए थे तो उसमें पता चला था कि Nitish Kumar के खिलाफ anti-incumbency हद से ज़्यादा है और बड़ी समस्या होने वाली है, और यहाँ पर उनको अगर वो चुनाव लड़ेंगे तो शायद वो उतनी सीटें ना ला पाएँ जितने में सरकार बन जाए। तो अमित शाह ने वहां पे कार्ड खेला और कहा कि भैया नरेंद्र मोदी जी का नाम लिया कि नरेंद्र मोदी जी को जिताइए और Bihar में कुशल राज्य पाइए। इस तरह से बात उन्होंने उस वक्त की थी। तो ऐसे में जो अमित शाह है ना, उनको Nitish Kumar के खिलाफ सत्ता विरोधी लहर की काट ही नरेंद्र मोदी ही नजर आए थे। क्योंकि Bihar चुनाव से पहले मूड ऑफ द नेशन के सर्वे में प्रधानमंत्री का लोकप्रियता काफी हद से बढ़ी थी और सारे नेताओं से ज्यादा प्रधानमंत्री की लोकप्रियता थी। तो अमित शाह ने इसको प्रयोग किया, मोदी का नाम लिया और ये रंग लाया। और विधानसभा चुनाव जब होते हैं तो बीजेपी भी जीतती है और मुख्यमंत्री तो खैर उनको ही बनना था, Nitish Kumar को, तो वो बना दिया उनको, लेकिन ये प्रयोग वहां सफल हो गया। ऐसी 2019 के चुनाव में लोकसभा में देखा कई सारे निठल्ले एमपीज जीत जाते हैं मोदी के नाम पर, मोदी ब्रांड के नाम पर। तो ये प्रयोग लगातार करते गए हैं, तो शायद तीसरा वाला प्रयोग भी यूपी में करने की कोशिश की गई है। अच्छा, बहुत सारी चीज़ अगर आप मैसअप कर चुके हो तो मैं आपको कंक्लूड कर दूं। पहला ये कि कहीं कोविड मिसमैनेजमेंट की बात जनता के अंदर ना हो, अगर हो तो मोदी ब्रांड को ला दो। दूसरा ये भी हो सकता है कि Priyanka Gandhi जो मुद्दा बनाना चाहती हैं Lakhimpur Kheri वाला, तो ठीक है भैया ये मुद्दा ना बन जाए और इस्तीफा नहीं दिलवाया तो नरेंद्र मोदी को ब्रांड बना दो, तो शायद ये थोड़ा समस्या जो है कम हो जाएगी। anti-incumbency होगी, होगी तो मोदी ब्रांड है ही अपना, प्रयोग कर दो, रंग लेके आ ही जाएगा। तो ये सोच करके शायद उन्होंने बोला हो। लेकिन यहाँ रवीश कुमार ने एक अलग ही पर्सपेक्टिव देने की बात की है। अब मैं आपको रवीश कुमार के उस पोस्ट की तरफ ले जाना चाहता हूं जहां पर इन्होंने, रवीश कुमार ने एक अलग ही एंगल देने की कोशिश की है। बोला कि योगी, योगी और मोदी के बीच में एक वर्चस्व की लड़ाई चल रही है और योगी पर काबू पाने की पूरी कोशिश की गई थी, हटाने की कोशिश कर रहे थे दोनों, लेकिन नहीं हटा पाए थे योगी को। तो उनको हिसाब महसूस हो गया था कि भैया योगी आदित्यनाथ को हटाना थोड़ा सा मुश्किल है, इतना आसान नहीं है इनका खूंटा को उखाड़ लेना। तो रवीश कुमार आके बताते हैं कि आप कभी ऑब्जर्व कीजिएगा, अभी राम मंदिर का शिलान्यास हुआ था और प्रधानमंत्री जब आए थे तो हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वो प्रधानमंत्री के पीछे चल रहे थे और उनके साथ कुछ ऐसा व्यवहार किया जिसमें नरेंद्र मोदी का घमंड साफ तौर पे दिखाई देता है। क्या व्यवहार था, क्या वीडियो बात थी, वो ये थी कि मोदी जी आगे आगे चल रहे हैं और योगी आदित्यनाथ पीछे चल रहे हैं और योगी आदित्यनाथ इतने बड़े राज्य के, इतने बड़े सूबे के मुख्यमंत्री को भाव भी नहीं दिया था। अब देखिए कि अगर अमित शाह कह रहे हैं कि मोदी की जीत के लिए योगी जरूरी है तो आपको कुछ पुराने वीडियोस देखने चाहिए। स्क्रीनशॉट पे साफ तौर पे लिखा है, जब जब प्रधानमंत्री यूपी गए हैं तो योगी उनके साथ हैं, योगी पीछे पीछे चलते हैं और प्रधानमंत्री मुड़कर के क्या एक झलक भी उनकी तरफ नहीं देखते हैं। अयोध्या में राम मंदिर शिलान्यास के समय का ही वीडियो देख लीजिए, आपको शायद कई कोई भी वीडियो मिल जाएगा जिसमें देख करके लगेगा कि इतने बड़े प्रदेश के मुखिया को प्रधानमंत्री भाव नहीं दे रहे हैं। वीडियो आपको काफी अपमानजनक लग सकता है। योगी जी पीछे पीछे चल रहे हैं और मोदी जी तक देखते नहीं हैं, ऐसा आपको कई सारी वीडियो में देखना होगा। तो रवीश आगे एक और बात कहते हैं, देखिए एक मुख्यमंत्री को साथ लेकर चलना, बराबर का भाव देना और उसकी तरफ मुस्कुराने से भी परहेज करने वाले मोदी की जीत के लिए योगी जरूरी हो गए, ये बात इतनी भी हल्की नहीं है। बीजेपी के मुख्यमंत्री इसी डर में रहते हैं कि कब बदल दिए जाएंगे, क्योंकि हमने अभी देखा कि गुजरात में भी यही हाल हुआ था, उत्तराखंड में लगातार मतलब दो तीन महीने के अंदर ही मुख्यमंत्री बदल दिए जाएं, लेकिन यहाँ यूपी में मामला अलग है। यहाँ पर प्रधानमंत्री को इस बात का डर है कि योगी अगर नहीं जीतेंगे तो मेरा जाने का टाइम आ जाएगा। आप इसका विश्लेषण रवीश कुमार के इस दृष्टिकोण से भी देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि शायद आपको एक पर्सपेक्टिव क्लियर हुआ होगा। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिएगा। ini news india की जर्नलिज्म को सपोर्ट करने का वक्त आ गया है दोस्तों, और डिस्क्रिप्शन में लिंक पेट्रियन और यूट्यूब मेंबरशिप का है, जाइए लीजिए, थोड़ा सशक्त बनाइए। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।